ऑडियो सत्रह, युवाओं की गढ़ने की एक टकसाल, देव संस्कृति विश्वविद्यालय। देव संस्कृति विश्वविद्यालय युवाओं को गढ़ने की कार्यशाला है। विश्वविद्यालय इसके समकक्ष संस्थान कई हैं। इनमें से हर एक की अपनी अपनी विशेषताएँ हैं। कई संस्थान पढ़ाई के साथ खेलकूद एवं भवन भोजन की खासियत के लिए जाने जाते हैं। कईयों की विशेषता उच्च व्यावसायिक उपाधियों के साथ उच्च नौकरियाँ हैं। लेकिन ज़िंदगी को गढ़ने, व्यक्तित्व की उलझी गुत्थियों को सुलझाने की बात कोई नहीं करता। जीवन जीने की कला, व्यवहार की कुशलता, व्यक्तित्व की अंतर्निहित शक्तियों का जागरण और उनका प्रबंधन कोई नहीं सिखाता। यहाँ तक कि वहाँ ज़िंदगी से जुड़े हुए मसलों पर चर्चा भी नहीं होती। बस केवल बुद्धि एवं स्मृति के दायरे में ही युवा चेतना कैद रहती है। विभिन्न विषयों से जुड़ी हुई बातें तो बहुत होती हैं, लेकिन उनकी खुद की ज़िंदगी अनछुई अछूत बनकर रह जाती है। युवा मसलों से जुड़े हुए विशेषज्ञों के इस बारे में कई तरह के शोध अनुसंधान किए हैं और इन सभी ने वर्तमान शिक्षा व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह लगाया है। इनमें कईयों का तो ये मानना है कि ज़्यादातर युवा अपनी विश्वविद्यालय शिक्षा के दौरान बहकते भटकते हैं। आखिर ऐसा क्यों है? कई शोध पत्र यह हैरत भरी जानकारी देते हैं कि उच्च व्यावसायिक संस्थानों में शिक्षा पाए हुए प्रबंधन गुरु अपने जीवन का प्रबंधन नहीं कर पा रहे। जिन कंपनियों का दायित्व उन्होंने संभाला है, वे निरंतर फायदे मुनाफे की ओर बढ़ रही है, लेकिन लाखों की कमाई के बावजूद इन प्रबंधन विशेषज्ञों का जीवन घाटे में जा रहा है। देह रोगों की चपेट में, परिवार कलह की लपेट में और बच्चे कुसंस्कारों के घेरे में। प्रबंधन के महारथियों के निजी जीवन में प्रबंधन का अभाव हैरानी में डालने वाला है। कमोवेश यही स्थिति तकनीकी विशेषज्ञों की निजी ज़िंदगी की है। कारण साफ है कि उन्होंने अपने शिक्षा संस्थानों में विषय की समझ तो पाई है, लेकिन ज़िंदगी की समझ से वंचित हैं। युवाओं की वंचना यही है कि वे अपनी ज़िंदगी से वंचित है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय ने दूसरे विश्वविद्यालयों से अलग हटकर युवाओं के संपूर्ण व्यक्तित्व को गढ़ने का संकल्प लिया है। यहाँ के संचालकों, विशेषज्ञों एवं आचार्यों ने ऐसी विधि व्यवस्था बनाई है जिसमें ऐसी शिक्षण प्रक्रिया अपनाई गई है जिसका ताना बाना रोजगार के साथ युवाओं की निजी जिंदगी और सामाजिक दायित्वों से जुड़ा हुआ है। यही वजह है कि जहाँ अन्य जगहों पर शिक्षा पाने वाले युवा केवल अपनी आर्थिक सामाजिक उन्नति के लिए सोचते हैं, वहीं यहाँ अध्ययन करने वाले युवक युवतियाँ जीवन के आध्यात्मिक विकास के साथ देश और समाज के लिए कुछ कर गुजरने की योजनाएँ बनाते हैं और इन योजनाओं को पूरा करने में संलग्न भी होते हैं।
देव संस्कृति विश्वविद्यालय का सारा ज़ोर युवकों की ज़िंदगी गढ़ने पर है। इसके लिए शिक्षण एवं प्रशिक्षण की जो सैद्धांतिक एवं प्रायोगिक विधियाँ अपनाई गई हैं, वे विशेष हैं। यहाँ का प्रत्येक पाठ्यक्रम विशेष है। यहाँ की प्रत्येक संरचना के पीछे एक सुनिश्चित सोच है, जिसके तहत युवा विद्यार्थियों के अंतःकरण में कुछ नया अंकुरित करना है। वे जो भी विषय यहाँ पढ़ते हैं, उनमें उन्हें यह अनुभूति कराई जाती है कि इसका उनकी अपनी निजी ज़िंदगी और व्यापक सामाजिक जीवन में क्या महत्व है। यहाँ जो अध्ययन अध्यापन की तकनीकें अपनाई गई हैं, वे रटने की बजाय गहरी समझ को विकसित करती हैं। विद्यार्थियों की मौलिकता के विकास के लिए शोध अनुसंधान, रचनात्मक लेखन जैसी कई प्रक्रियाएँ अध्ययन के साथ अंतरंगता से जुड़ी हुई हैं। अपनी जिस विशेषता को लेकर यह विश्वविद्यालय दिनों दिन विख्यात हो रहा है, वह है यहाँ के युवा विद्यार्थियों, उनके व्यक्तित्व की आंतरिक शक्तियों का ज्ञान एवं उनका उपयोग करने की व्यवहारिक व प्रायोगिक प्रक्रिया। अभी पिछले दिनों यहाँ बड़े व्यावसायिक संस्थान के प्रोफेसर अपने युवा विद्यार्थियों के साथ आए हुए थे। साँझ का समय था। यहाँ के विद्यार्थी भोजन के लिए मेज जा रहे थे। भोजन करके थोड़ी देर टहलने के बाद यहाँ के छात्र छात्राएँ अचानक एक बड़े हॉल में जाने लगे। उन्होंने जिज्ञासावश पूछा, क्या यहाँ रात्रिकालीन कक्षाएँ भी लगती हैं? उन्हें उत्तर देने वाले छात्र ने कहा, नहीं, कक्षाएँ तो हमारी दिन में ही चलती है, यह तो हमारी ध्यान की कक्षा है। जवाब सुनकर वे थोड़ा हैरान हुए। विश्वविद्यालय में ध्यान की कक्षा? उन्होंने फिर जानना चाहा, क्या कोई बाहर से महात्मा आए हुए हैं? इस प्रश्न के जवाब ने उन्हें फिर हैरानी में डाला, क्योंकि उन्हें छात्र ने बताया कि हमारे चांसलर सर सप्ताह में दो दिन ध्यान और गीता की कक्षा भी लेते हैं। अच्छा, यहाँ चांसलर भी कक्षा लेते हैं, ध्यान भी कराते हैं और गीता भी पढ़ाते हैं। कुछ देर तो खड़े रहे, फिर मन ही मन कुछ सोचते हुए ध्यान की कक्षा में चले गए। उनके साथ उनके विद्यार्थी भी कक्षा में पहुँचे। लगभग डेढ़ घंटे बाद जब वह बाहर निकले तो बहुत भावमग्न थे। काफ़ी देर तक यहाँ महाकाल के मंदिर के पास बैठे रहे, फिर उठकर टहलने लगे। टहलते टहलते उन्होंने अपने विद्यार्थियों से कहा कि मैंने काफ़ी जगह पढ़ा था कि भारत का भविष्य उज्जवल होगा, परंतु कैसे होगा यह किसी ने नहीं लिखा। यहाँ आकर मुझे पता चला कि भारत का भविष्य किस तरह उज्जवल होगा। यहाँ युवाओं को संस्कार दिए जा रहे हैं, उन्हें देश प्रेम और समाज की बातें सिखाई जा रही हैं। सबसे बढ़कर यहाँ वे अपने व्यक्तित्व को गहराई से समझ रहे हैं, ध्यान के माध्यम से स्वयं की आंतरिक आध्यात्मिक ऊर्जा जगा रहे हैं। इन प्रोफेसर ने अपने विद्यार्थियों से कहा कि मैंने कुछ ही दिन पहले राष्ट्रपति एपीजे कलाम की जीवन कथा विंग्स ऑफ फायर पढ़ी है। इसमें मैंने एक जगह पढ़ा कि स्वामी शिवानंद ने उनसे कहा, इच्छा जो तुम्हारे हृदय और अंतरात्मा में उत्पन्न होती है, जो शुद्ध मन से की गई हो, एक विस्मित कर देने वाली विद्युत चुंबकीय ऊर्जा के लिए होती है।
यह ऊर्जा हर रात को जब मस्तिष्क सुसुप्त अवस्था में होता है, आकाश में चली जाती है। हर सुबह यह ऊर्जा ब्रह्मांडीय चेतना के लिए वापस शरीर में प्रवेश करती है, जिसकी परिकल्पना की गई है। वह निश्चित रूप से प्रकट होता नजर आएगा। नौजवान, तुम इस तथ्य पर ठीक उसी तरह अनंत काल तक भरोसा कर सकते हो, जैसा तुम सूर्योदय के अकाट्य सत्य पर भरोसा करते हो। विंग्स ऑफ फायर के इस अंश का उल्लेख करते हुए उन्होंने कहा कि जिस विश्वविद्यालय के विद्यार्थी साँझ को ध्यान करके मन को निर्मल बनाते हो, जिन्हें उच्च कल्पनाएँ करना, श्रेष्ठ विचारों में निमग्न होना सिखाया जाता हो, भला उनके जीवन को उत्कृष्टता को कौन बाधित करेगा। ये प्रोफेसर महोदय तो अपने सुखद अनुभव के साथ वापस लौट गए, लेकिन वापस लौटते हुए वह यह कहते गए, काश यहाँ की शिक्षण प्रणाली को संपूर्ण देश अपना सकता। युवाओं की इतनी गहरी रुचि, इतनी संपूर्ण संवेदना अन्य कहीं देखने को नहीं मिलती। यह विश्वविद्यालय यदि अपनी इसी राह पर चलता रहा तो एक दिन यहाँ से शिक्षित प्रशिक्षित युवा देश में संपूर्ण क्रांति लाने में समर्थ होंगे। समग्र क्रांति हेतु युवा शक्ति का भाव भरा आह्वान। संपूर्ण क्रांति के लिए भारत माता ने युवाओं को पुकारा है। यह पुकार ऐसी है जो पिछले दशक से भारतीय आकाश में गुंजायमान है। यह वह अपना संदेश है जिसे युगदृष्टा परम पूज्य गुरुदेव अपने देश की अपनी युवा पीढ़ी के लिए दे गए हैं। देह छोड़ते समय भी उनके दिल में देश के लिए गहरा दर्द था। राजनैतिक अस्थिरता, भ्रष्टाचार के पंख में फंसे देश की कर्णधारों की पतित अवस्था उन्हें बहुत सालती थी। उन्होंने स्वाधीनता संघर्ष के दौरान देश की राजनीतिक दशा देखी थी, स्वयं भी इसमें भागीदार रहे थे। अनेक जाबाज युवाओं के बलिदानों को उन्होंने नज़दीक से निहारा था। और अब यह सिहरन पैदा करने वाली सड़न समस्या एक हो तो कहा जाए, आतंकित सुरसा का पसरा मुंह ना जाने कितने निर्दोषों को लील रहा है। सामाजिक दुरावस्था, विघटित होते परिवार और भी ना जाने क्या ऐसा है जो भारत माता के आंचल को दागदार किए हुए हैं। गुरुदेव कहते हैं कि किसी एक अंग में फोड़ा हो तो उसे थोड़ा सा चीर कर मवाद निकाला जा सकता है, पर जब पूरा शरीर मवाद से भर गया हो तो संपूर्ण कायाकल्प के अचूक विधान तलाशने पड़ेंगे। देश की जो दशा आज है उसमें छोटी मोटी क्रांतिकारियों से काम चलने वाला नहीं है। इसके लिए तो संपूर्ण क्रांति की संजीवनी चाहिए। यह महासाहस तो देश की युवा पीढ़ी ही कर सकती है। युवा पीढ़ी से उन्हें बहुत आशाएं थीं। इन्हें लेकर उन्होंने अनेकों सपने बुने थे। बड़े गर्व और विश्वास के साथ कहा था कि राष्ट्र की युवा चेतना यदि चेत गई तो भारत माता यशस्विनी बनेगी। जब से युवा पीढ़ी की सामर्थ्य पर यकीन करते हुए भविष्य को निहारते थे, उनके मुख पर खुशी छा जाती थी। वह हंसते हुए कहते थे, भारत का भविष्य उज्जवल है, परंतु वर्तमान की दुरावस्था उन्हें दारुण दुख देती थी। ऐसी ही अंतर्वेदना के क्षणों में उन्होंने एक दिन कहा था, बेटा, यदि ईसा मसीह मरण के अंतिम पल में तुमसे पानी मांगे तो क्या तुम दे सकोगे? दिल को चीरने वाला कैसा सवाल था यह, कैसा करुणा थी उनकी मुद्रा में। मानवता के लिए सलीब पर लटके हुए ईसा, वे ईसा जिनके हाथ पांव में कीलें ठुकी हुई थी, उनकी देह पर कोड़ों के निशान, जगह जगह से फटी हुई त्वचा और उसमें से बहता रक्त। उन महात्मा ईसा का कल्पना चित्र मन में उभरते ही देह मन में एक विचित्र सी लहर दौड़ गई। सुनने वाले ने उनसे कहा, क्यों नहीं गुरुदेव, आप बताइए क्या करना है, कौन है ईसा, इसे पिलाना है पानी? उत्तर में वह केवल इतना बोले, पहचान सको तो मुझे पहचान लो, मैंने तो देश के लिए सब कुछ सह लिया, अब भागीदारी नए युवक युवतियों को करनी है, तुम्हें उन्हें मेरा संदेश सुनाना है। यह संदेश है संपूर्ण क्रांति का संदेश। यही नवयुग के अवतरण को संभव बनाने वाले मसीहा को पानी पिलाने जैसा कार्य है। उनके वचन की संपूर्ण क्रांति में नारे या भीड़ की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए संवेदना की पूंजी चाहिए। संवेदना हो तो ज़िंदगी का सच पता चलता है। संवेदना होश का, बोध का दूसरा नाम है। जिसके दिलों की धड़कनों में संवेदना के स्वर गूंजते हैं, वह आलसी, विलासी, निष्ठुर, निष्करुण नहीं हो सकता। आसपास का दुख उसे बेचैन, विकल करता रहेगा। जब तक वह इन पीड़ितों के लिए कुछ अच्छा नहीं करेगा, उसे राहत नहीं मिलेगी। संवेदना से ही स्वार्थ की सांकलें टूटती हैं, अहंता की जकड़न ढीली पड़ती है। युवाओं में संवेदना के ये अंकुर फूटने लगे तो समझो कि संपूर्ण क्रांति की शुरुआत हो गई। युवा पीढ़ी के लोग वकील, डॉक्टर, राजनेता, प्रबंधन विशेषज्ञ, तकनीकी ज्ञान में माहिर या फिर बेरोजगार अथवा विद्यार्थी हैं, इस संपूर्ण क्रांति के सक्रिय सैनिक बन सकते हैं। उन्हें करना केवल इतना ही है कि जमाने, परंपराओं, नियमों, सामाजिकता, प्रतिष्ठा, स्वार्थपरता और भी ऐसी कितनी चीज़ों की बजाय संवेदना के पक्ष में डटकर खड़े हो जाएं। उन्हें निश्चय केवल इतना ही करना है कि मानवीय संवेदना के विपरीत कुछ भी नहीं करेंगे। इसके लिए उन्हें हर कष्ट सहने के लिए तैयार होना है। प्रत्येक साहसिक संघर्ष के सरंजाम जुटाने हैं। अगर ऐसा होने लग जाए तो क्या आसपास दुख का अंधियारा बचेगा? क्या कोई अनपढ़ रहेगा? नहीं, कभी नहीं। फिर तो रोशनी ही रोशनी होगी। युवा वकीलों की नज़र यदि पैसों पर ना होकर न्याय दिलाने पर हो तो कितने उत्पीड़ितों के होठों पर हंसी बिखर उठेगी। डॉक्टरों की अंतर्भावना यदि संवेदित हो सके तो कितनी की कराहटें मुस्कुराहटों में बदलेंगी। बेरोजगार फिर अपना रोना रोने की बजाय किसी रोते हुए को चुप कराने में समर्थ होंगे। विद्यार्थी जो ज्ञान की साधना करते हैं, अनगिनत को ज्ञान बांटने लगेंगे। गुरुदेव कहते हैं कि सामान्य क्रांतियाँ तो किसी क्षेत्र विशेष या वर्ग विशेष तक सिमटी रहती है, पर संपूर्ण क्रांति तो वह है जिसका निनाद घर घर हो, जिसकी चिंगारियाँ प्रत्येक युवा मन में दहके धधके, ये चिंगारियाँ क्रमशः अंगारों व ज्वालाओं में बदलने लगे। तो समझो कि भारत माता के युवा बेटे बेटियों में अपने माँ के दुखों को समझने की ताकत आ गई। इस संबंध में लाख टके का सवाल ये पूछा जा सकता है कि ऐसा करने की ताकत कहाँ से आएगी? इसके जवाब में परम पूज्य गुरुदेव का युवकों से वचन है कि जिसने हनुमान को समुद्र लांघने और लंका दहन की शक्ति दी, जिसने गिलहरी के समुद्र में सेतु बनाने में सहायक बनने का साहस दिया, जिसने टिटिहरी के दुख से द्रवित होकर महर्षि अगस्त्य को प्रेरित किया, वही संपूर्ण क्रांति में लगने वाले युवाओं में शक्ति का संचार करेगा। वह कहते थे कि इस महत् कार्य में लगने वालों को शक्ति की चिंता नहीं करनी चाहिए। शक्ति और अन्य आवश्यक बातें तो अपने आप ही आ जाएँगी। बस युवा अपने आप को काम में लगा दे। काम में लगते ही देखेंगे कि उनमें इतनी शक्ति आने लगेगी, उसको सहन करना कठिन पड़ने लगेगा। संवेदना से प्रेरित होकर दूसरों के लिए किया गया तनिक सा कार्य भी अंतस्थ शक्ति को जागृत कर देता है। दूसरों के प्रति थोड़ी सी भलाई का विचार भी क्रमशः हृदय में सिंह का बल संचारित कर देता है। अमृत पुत्रों को भला मृत्यु का डर, प्रभु जब हमारे साथ सदा हैं तो पराजय की क्या चिंता। युवा सुने यह वीरवाणी। जीवन कर्म सहज भीषण है, उसका सब सुख केवल क्षण है। यद्यपि लक्ष्य अदृश्य धूमिल है, फिर भी वीर हृदय हलचल है। अंधकार को चीर अभय हो, बढ़ो साहसी जग विजयी हो, बढ़ो साहसी जग विजयी हो।